कि नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुमियोपेटिक क्लेनिक में एक पर फिर आपका स्वगत है साथियों आज हम बात करेंगे हाइपर हाइड्रोसिस के विशह में हाइपर हाइड्रोसिस वो समस्या है जिसमें आपके बाड़ी में कहीं से भी स्वटिंग होने लगती है एक्सरसाइस या हीट ना होने और एक्सरसाइस लेज़एं ना करने के बावजूद तो यहां जो एक्सेशिव स्वेटिंग की प्रक्रिया है इसको हाईपर हाइड्रोसिस कहते हैं अपको भी जनकारी होनी चाहिए आज हम बताएंगे आपको साथ ही हूं हाइपर हाइड्रोसिस को रोकने कि दसकार करो फुमोपैइफिक दवाएं क्योंकि यह जो समस्या है वो इतना पशीना ला देती है बहुत बच्चे लिख नहीं पाते जिनना पसीना आता है पेपर में उनका टेस्ट पेपर सब्सक्रों ना तो सिल्सक्रों सतरे के लिए आपका जिशा देने का प्रीयास करेंगे सबसे पहले साथियों जान लेते हैं हाईपर हाईडोसिस होती क्या है हाईपर हाईडोसिस साथियों excessive sweating को कहते हैं उस तरह कि जब आपके excessive sweating हो रही है और आप ना तो exercise कर रहे हैं और ना एक गर्मी बहुत है तो यहाँ जो एक अन्यविजूल स्वेटिंग होती है, अन्यविजूल पसीना बहता है बगार गर्मी होने के या बगार किसी exercise या वर्जिस करने के उस फिरॉमना को हाइपर हाइड्रोसिस कहते हैं या बाद कर लेते हैं इसके symptoms की। इसके symptom साथियों, body के किसी भी part से जो excessive sweating होती है, वही इसका symptom होता है, और यहाँ sweating बिना किसी exercise या heat के weather के होती है, या cool weather में भी आपके हर मौसम में पसीना आ रहा है, आपके या देली तल्वे या body के किसी भी part में, तो यहाँ symptom है hyperhidrosis का, excessive sweating का, कॉस की बात कर लेते हैं, कॉस आते हो hyperhidrosis का, आपकी जो nerves होती है, वो hyperactive हो जाती है, इसको primary hyperhidrosis का कहती है, सबसे common form होता है hyperhidrosis का, जब आपकी nerves ज्यादा active हो जाती है, तो यहाँ आपको sweat glands को trigger कर देती हैं, और sweat glands से पसीना या water secret होने लगता है, इसका आज तक cause unknown है, लेकिन देखा गया है कि diabetic patient में, hypothyroid के patient में, weakness के patient में, इस तरह के patient में hyperhidrosis ज्यादा होती है, आपकी जो nerves होती है, वो ज्यादा trigger हो जाती है, आप साथियों, आपको हम बताएंगे, आपको समस्या को ठीक करने के विशह में, दस homeopathic दवाएं, उससे पहले साथियों आपको बता दें, कि यह दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं, कोई भी दवा बिना कुसल किसर से prescribe करें, ना लीजेगा, क्योंकि जो दवा आपको आपको आपको नुकसान भी कर सकती है, चलते हैं साथियों, बताते हैं आपको हाइपर हाइड्रोसिस, यानि एक्सिसिफ स्वेटिंग आपके पांथ फूट या कहीं पर भी एक्सिसिफ स्वेटिंग को ठीक करने की तस कारकर homeopathic दवाएं, एक इस्थिति साथियों जो या फिर आपके आन्पिट से हो रही है, तो इसको हमापैथी में इस बिमारी को इस सिंटम को ठीक करने की बहुत कारगर दवा सालीसिया है, आप सालीसिया वनेम के तीन खुराक वीकली ले लें, पच-पच मिट के फासले पहार रखते, आप देखेंगे कि आपको जो हतेली से पसीना आ रहा है, तलवे से पसीना आ रहा है, और आपिट से पसीना, बगल से पसीना आ रहा है, वहाँ खतम हो गया, सालीसिया के मरीज को नॉर्मली सर्दी जादा लगती है, वो चिली होता है, तो आपके हतेली का पसीना जो आपका बच्चा लिख नहीं पाता है, या पैर के तल्वे में इतना पसीना तकी सौक्स की लिए हो जाते हैं उस समझ से आपको ठीक करने की दवा साइलिसिया है फिर साथियों कि स्थिती आती है कि आपके पसीना जो आ रहा है वो उसमें मीठा बने स्वीट है वह पसीना अगर यह सिति आप में है कि पसीना आपका स्वीट वो मख्यां आ रही है उस इस्थिति को भी हमें पैथी में ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है कैलेडियम आप कैलेडियम थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार हाइपर हाइड्रोसिस की उस इस्थिति में ले सकते हैं जो आपके एक्सिटिफ स्टिंग हो रही है खाना खाते वक्त विस्थ तौर पर या ऐसे भी जिस पर की मख्यां अट्रैक्ट हो रही हैं मख्यां भिनमिना रह हा आपके सर से बहुत पसीना आ रहा है इतना पसीना आ रहा है कि बच्या रात में लेटा तो पूरा तकीय का हिस्सा घीला हो गया करकी जाय přवह भली चेटिंग हो रही है तो उसके हमें पैठी में ठीक करने की बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है मैं का लिगरिया का सब्सक्राइब करने की सबसे कारगरदवा कलकरिया कार्व है इसको आप 30 पावर में डेली तीन बार लेके अपनी समस्या को टू कर सकते हैं फिर कैसि आती है इसाथ यह फिर है पर हैड्रोसिस में कि यह प्रेंकि जिता अप निया है अदिधा निया फीर्वह में कि होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा बलेडोना है आप बलेडोना 200 दो दो बून दिन में तीन बार दे दे दें आप देखेंगे कि पसीना भी रुख गया और आप इस्तिती आती कि आपके पूरे शरीर से पसीना आ रहा है अगर आप याए स्तिती है कि बहुत एक्सिसिफ स्वेटिंग हो रही पूरे शरीर से तो इसको ठीक करने की होमियोपैथी में दो कारगर दवाए हैं पहली दवा है सुराइनम और दूसरी दवा है सलफर सुराइनम वन एम की तीन खुराग पाट-पच मिनिट के फासले पे वीक लिए आप उसे स्थिती में ले सकते हैं कि जब आपको ठंडक बिल्कुल ही नहीं बरदास्थ हो रही है आप बहुत घरम में बैठे हैं तब भी आप ठंडी हवा आपको पुरी लग रही है अगर यह स्थिती आपके हो और आपके स्वेटिंग हो रही हो तो समस्या को ठीक करने की निश्चित रूप से दवा सुराइनम है और इसकी दूसरी दवाव में पेठी में बहुत कारगर है हाइड्रोसिस की वहाँ है सल्फर सल्फर वार यहम की तीन खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर वीकली आप उसी स्थिती में ले सकते हैं जब आपको खाने में मीठा बहुत पसंद हो आपको सर्दी बहुत ज़्यादा लगती हो आपको नहाना नपसंद हो तो सल्फर आपकी ड्रग दा आप दा चॉइस है इसकी आप तीन फुराग वीकली लेकर यह जो excessive sweating का scenario है इसको खतम करके अपने कुलाब दे सकते हैं और comfortable हो सकते हैं फिर साथ यह एक स्थिती आती है कि आपको sweating हो रही है और sweating body के किसी एक tip बराबर point हो रहा है जैसे कि जब आप खाना खा रहे हैं खाना खाते हो रही है तो अगर आपको खाना खाते हो रही है तो उस इस्थिती से निपटने के हुमियोपैती में बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है इगनीशिया अमारा अप इगनीशिया अज़िती दो दो दोवन दिन में तीन बार ले सकते हैं उस इस्थिती में जब आपके खाना खाते वकर नोस के ऊपर पसीना आ रहा हो तो आपकी दवा इनीशिया है हुमियोपैती में इतिक कारगर दवाएं साथियों देखे एक सिंटम की दवा हुमियोपैती में है यही खासियते हैं फिर साथी में किस्थिती आती है कि आपके स्वेटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है और बहुत बद्बूदार है उसमें बहुत ज़्यादा बद्बूदार है उसमें बहुत बद्बूदार है उसमें बहुत बद्बूदार है उसमें बहुत बद्बूदार हैं पहली दवा है सालिसिया दूसी दवा है सलफर तीसी दवाह बॉष्टा और चोथी दवाई ही परसल यहां चारों दवाएं आपके जो उफिंसिव डिसॉडर है उसको खतम कर देंगे सालीशिया उस इस्टिती में आपके बहुत कारगर दवा है जब आपका जो स्वेट आ रहा है पसीना आ रहा है वो बड़ा बद्बूदार है एक्सिसिव स्वेटिंग हो रही है और वहां बहुत बद्बूदार है बहुत ओफिंसिव ओडर की है उस इस्टिती की दवा सालीशिया है फिर दूसी दवा आती सलफर सलफर उस इस्टिती की बहुत अच्छी दवा है कि जब आपके बहुत बद्बूदार ओफिंसिव पसीना आ रहा है और आपके हतेली और तल्वों में जलन हो रही है अगर यहां इससिती आप अपने में पाते हैं तो आपकी Sulfur Drug of the Choice है इसकी 1, 2, 3 फुराग विकली ले लें आपके हतेली और तल्वों की जो जलन होती है वहाँ भी खतम हो जाएगी और आपका Hyper Hydrosis यानि excessive sweating भी खत्म हो जाएगा तीसी दवा सातियों इसी संकला की है बोविष्टा बोविष्टा उस इस सिती की बहुत कारगर दवा है जब आपके पर्बूदार पसीना आ रहा हो उसकी महक प्यास जैसी हो अनियन जैसी हो तो अगर आपको offensive sweating हो रही है और आप comfortable position में आ जाएंगे चौछी दवा सातियों इसी शंकला की है हिपरसल्फ हिपरसल्फ उस इससिती में बहुत कारगर है जब आपके पसीना आता है मान लिए आनपिट से पसीना आया बगल से पसीना आया और वो कपड़ों को पीला कर गया पीला इस्ट्रेंग छोड़ गया पीले निशान छोड़ गया पीले दाग छोड़ गया तो अगर वहाँ सिती आपके हो सातियों तो इस इससिती को ठीक करने की बहुत कारगर दवा हिपरसल्फ है आप हिपरसल्फ थर्टी दो दो बून दिन में तीन बाल लेके यह जो येलो स्ट्रेंड करा हुआ स्वेट है पसीना है इसको खतम कर सकते हैं और कमफर्टेबल पोजीशन में आ सकते हैं फिर सातियों कि स्थिती आती है एक्सेशिव स्टिंग में कि आपके पूरे फुट से बहुत स्टिंग हो रही है अगर आपके फुट से एक्सेशिव स्टिंग हो रही हो तो इसको ठीक करने के हुए पहती में तीन बहुत कारगर दवा हैं पहली दवाए सालीसिया दूसी द बद्बूदार हो तो आपकी दवा सलिसिया है सलफर उसी सिती में बहुत अच्छी दवा है जब आपका जो पसीना आ रहा हो वो बद्बूदार हो और साथ में आपके पैर और पैरों में जलन महसूस हो रही हो पूरे पैरों में जलन और लालिमा आ गई हो तो अगर जलन तो तो उसी स्थिति में फुट की स्वेटिंग को दूर करने की यहां तीन दवाएं फिर साथियों कि स्थिति आती है कि जब आपके एक्सिशिव स्वेटिंग हो रही हो और वहां के पैर और कारण प्रबेंस तो नों जगांने वह जङां से ओ आपको गैस बहुत प्रादमस अगर आपको गैस की बहुत प्रादमस का इस्टमक ब्लोटेट रहता में दो दो बून दिन में तीन बार आप उसे स्थिति में ले सकते हैं जब आपके स्वेट एक्सेसिव आ रहा हो आपकी तकलीफ शाम को चार बज़े से लेके आठ बज़े तक बढ़ रही हो और आपका स्थिति को ठीक करने की सबसे बढ़िया दवा लाइको पोडियम है फिर साथियों गरीब इस्थिति आती है इसकी स्वेटिंग का कुछ मरीज आते हैं तो यह जो दुखी मरीज है जिनको ग्रीफ रहता है और उनके बहुत ज़्यादा एक्सेसिव स्वेटिंग होती है उस कंडिशन को ठीक करने के हुमें पहत कारकरतवा इगनीशय अमारा है आप इगनीशय थर्टी दो दुबून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे श्राइब हो गिनीशय में विश्ति निकालन के आपको ठीक कर देगी। फिर साथिढ़ी कि श्टी आती है कि बहुत ठंड़ा पसीना आ रहा है आप इस तो रहुं के वह ऐतनिशन को ठीक करने कार गर्दवा है और दवा कनामें रियें तर्वाडर्य अलबम 1234 ।ो भनोन ध ना हो और आपके चेहरे प्रीबाद आरहा हो विलैटरम album is the drug of the choice for you फिर एक बड़ी अच्छी इस्थिती आती है साथियों कि सरीर के किसी एक part में sweat हो रहा है आधे part में sweat हो रहा है तो अगर यहां इस्थिती हो कि आपके शरीर के एक पार्ट में स्वेटिंग हो रही हो और उसके सिमिटिकल दूसरे पार्ट में स्वेटिंग ना हो रही हो तो उस कंडिशन को ठीक करने के होमयोपयती में बहुत कारगर दवा है पल्सेटिला नाइगरंस पल्सेटिला थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार उसे सिटी में आप ले सकते हैं जब आपको शरीर के एक पार्ट में पसीना हो और उसके अपोजिट दूसरे पार्ट में सिमिटिकल पार्ट में पसीना ना हो आपको प्यास कम लगती हो तो अच्छी condition आती है जी वो गरीब condition आती है जो आप में से किसी के साथ हो सकती है इसलिए उसको mention करना चाहते हैं वहाँ यह है कि जब दिन भर तो पसीना बहुत आया रात में सो गए तो पसीना बंद हो गया अगर यहां एस्टिति आप अपने में देखते हैं तो इस condition को ठीक कर सब्सक्राइब करने की भूमियोपैती में बहुत कारगर दवा है सेंब्यूकस आप सेंब्यूकस थर्टी दो दुबून दिन में तीन बार उससी मिले सकते हैं कि जागने पे तो जब आपके पसीना जादा आता है और आप सो जाते हैं तो पसीना खत्म हो जाता है तो उससी सिती की ड्रग उट्र चॉइस सेंव्यूकस है फिर साथियों कि सिती आती है कि जब दिल की धरकन बढ़ती और पसीना आने लगता है कभी-कभी आपको नर्वसने सोती है आपके पैल्पिटेशन शुरू होता है पैल्पिटेशन शुरू होने के बाद आपकी धरकन जो बढ़ आपका स्वेटिंग बंद हो जाएगा उस सिती में कि जब आपको पसीना पैल्पिटेशन के बाद यानि दिल की धरकन बढ़ने के बाद जादा आता है फिर एक सिती आती है साथियों कि जब आप सोए तो आपके पसीना जादा आ गया जब जागे तो पसीना नहीं आ रहा ह सेंब्यूकरस में था जब आप जागते हैं तो पसीना जादा आता है एक सिती होती है कि जब आप सोए तो पसीना जादा आ गया तो अगर ऐसी सिती है कि after falling asleep आपके पसीना जादा आ रहा है स्वेंच जादा हो रही है हाइपर हाइड्रोसिस हो रही है तो उस कंडिशन की बहुत अच्छी दवा है कोनियम मैकुलेटम आप कोनियम मैकुलेटम वनियम के तीन खुराग पच्छ निट के फासले पर वीकली लेते रहें आप देखेंगे कि यह जो सोने के बाद आपके पसीना बहुत आ जाता है चादर गीला हो जाता है वह स्थिति ठीक हो जाएगे और आप ठीक हो जाएंगे फिर साथियों कि स्थिती आती है कि चलने पर पसीना बहुत आता है जब आप वाप करते हैं तो पसीना बहुत आता है अगर यहाँ स्थिती आप में है कि चलने पर पसीना ज़्यादा आ रहा है तो उस स्थिती को हमयोपेती में ठीक करने की बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है Mercurus Solubilis आप Merc Sol 30 दो दो बून दिन में तीन बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपको चलने से पसीना बढ़ता है आपको सर्दी जादा लगती है तो आपका Drug of the Choice Merc Sol है इसको लेके आप इस समस्या को खत्म कर सकते हैं ये सातियों को दवाई थी होमियोपैथी में आपको Hyper Hydrosis यानि excessive sweating की समस्या को दूर करने के लिए अगर आपके मन में कोई भी question आ रहा हो यहाँ वीडियो देखकर तो आप YouTube Notification Panel में अपना question लिख सकते हैं या फिर हमें 9415 786 383 9415 78680 पर WhatsApp कर सकते हैं आपको संतोष चनक प्रियास किया जाएगा सही उत्तर देने का अगर सातियों आपको यहाँ वीडियो पसंद आया हो यहाँ प्रियास पसंद आया हो तो इस वीडियो को like करिएगा इस वीडियो को share करिएगा अपने channel को आप subscribe कर चुके होंगे आप दूसरों को भी subscribe करने के लिए motivate करिएगा और bell notification बटन को click करके हमारा सबसे नया वीडियो सबसे पहले पाते रहिएगा आपका सातियों हमारे साथ रहने के लिए साथ देने के लिए साथ वक्त बिताने के लिए बहुत बहुत आवार बहुत धन्यवार को साथ over there मुत कर्णाने के लिए साथ वक्त बाल थासの Pero आपका साथ करने कि लिए भ्रकाceğim. कुछी हमार, बहुत बहुत दुन कुछी हमारा 流kk कर दो कर दो कर दो कर दो